इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है CementSector को लेकर और ये रिपोर्ट बेहद इंटरेस्टिंग है। सीमेंट कंपनियों के लिए बहुत अच्छी रिपोर्ट नहीं है, लेकिन जो है वो हमें तो बतानी पड़ेगी। और इस रिपोर्ट में क्या कुछ खास कहा है kotak securities ने, जिसने ये रिपोर्ट निकाली है, इसकी खास बातें लेकर नूपुर हमारे साथ इस वक्त बताने के लिए। नूपुर, बताइए सीमेंट कंपनियों पर क्या रिपोर्ट आई है kotak की तरफ से?
बिल्कुल, kotak securities ने एक चैनल चेक किया है जहां पर उन्होंने उन्हें ये पता चला है कि सीमेंट कंपनीज ने फिर से एक बार अपने दामों में कटौती की है। पांचवा महीना है ये जहां पे दाम जो है वो काटते हुए दिखे कंपनीज। करीबन सात से आठ रुपए प्रति बैग की कटौती यहाँ पे सीमेंट कंपनीज ने की है। और तिमाही दर तिमाही आधार पर अगर आप देखेंगे तो करीबन प्राइजेस जो है वो छः परसेंट नीचे हैं। तो प्राइजेस में कटौती सीमेंट कंपनीज लगातार कर रही है और पांचवा महीना है ये मार्च का जहां पे प्राइस कट होते हुए दिखे सीमेंट कंपनीज की तरफ से। साउथ और ईस्ट में सबसे ज़्यादा भाव गिरे हैं। तिमाही तिमाही आधार पर देखें तो छः से आठ परसेंट तक की गिरावट आपको यहाँ पर भी नजर आएगी। तीसरी तिमाही में मार्जिन देखे तो हमने देखा था कि नियर पीक लेवल पे पहुंच गए थे और तब यही कंसर्न था क्या ये मार्जिन सस्टेन होंगे, तो अब थोड़ा यहाँ पे कंसर्न आते हुए दिख रहा है। चौथी तिमाही में हो सकता है मार्जिन पे थोड़ा सा इम्पैक्ट आपको आते हुए नजर आए क्योंकि प्राइस कट लिया है तो उसका डेफिनेटली इम्पैक्ट यहाँ पे दिखेगा। लेकिन दूसरी तरफ डिमांड काफ़ी स्ट्रांग है, रियल स्टेट सेक्टर की डिमांड काफ़ी स्ट्रांग है जिसका बेनिफिट कंपनीज को मिलता है। इंफ्रा का जो बूस्ट है उसकी वजह से भी सीमेंट कंपनीज को फायदा आते हुए मिलता है। और इंडस्ट्री की ग्रोथ चौथी तिमाही में सात से आठ परसेंट की kotak securities यहाँ पे लेके चल रहा है। साथ ही साथ जो लागत कंपनी लागत में जो प्रोडक्ट्स यूज़ होते हैं थर्मल कोक और पेट कोक, उनकी प्राइसेस भी देखें तो 10 से 15 परसेंट नीचे है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, उसका भी बेनिफिट कंपनीज को मिल सकता है। और पेट्रोल और डीजल की कीमतों में भी हमने देखा है कि कटौती हुई है तो फ्रेट की कॉस्ट में भी जो गिरावट आएगी उसका इम्पैक्ट पहली तिमाही जो होगी एफ आई ट्वेंटी फाइव की उससे इम्प्लीमेंट होना शुरू हो जाएगा। तो क्वार्टर फोर में थोड़ा मार्जिन पर इम्पैक्ट दिखेगा क्योंकि प्राइस कट यहाँ पे कंपनीज ने लिए हैं, लेकिन वॉल्यूम का सपोर्ट रहेगा। साथ ही साथ रॉ मटेरियल के जो प्राइसेस है वो भी थोड़े कम हुए तो थोड़ा सपोर्ट वहां से मिल सकता है, लेकिन क्वार्टर थ्री में नियर पीक पे मार्जिन थे तो एक डेंट थोड़ा सा एक्सपेक्टेड है।
ओके, एक डेंट थोड़ा सा एक्सपेक्टेड है। अनिल जी, एक तरह से तो अच्छी बात है, इनकी लागत कम हो रही है, इनकी रॉ मटेरियल कॉस्ट काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है सीमेंट्स के लिए, वो कम हो रहा है। बट दूसरी तरफ फिर वो प्राइसिंग पावर भी कंपनीज के लिए जा रही है और थोड़ा मार्जिन हिट भी आ सकता है। कैसे समझना चाहिए प्राइस कट्स जो आ रहे हैं?
तो थोड़ा डेंट नहीं, ज़्यादा डेंट लगेगा <laughs> मुझे लगता है दीप ये भारी पड़ेगा एक्चुअली दक्षिण भारत की सीमेंट कंपनी के लिए, विशेषकर जिस पर ज़्यादा भारी पड़ेगा वो रैमको सीमेंट है।
ज्यादा डेंट है। राइट,
आ, क्योंकि मुझे लगता है कि इनकी छः परसेंट ई पी एस में कटौती होगी तो ये तो ईबीटा लेवल पे प्रॉफिट करना मुश्किल हो जाएगा इनके लिए ऑपरेशन लेवल पे, क्योंकि जहाँ तक मुझे ख्याल है रॉ मटेरियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा घटी नहीं है तो और दाम घटाने पड़ रहे हैं डिमांड की वजह से, तो इनके लिए ज़्यादा नेगेटिव है।
राइट,
थोड़ा नेगेटिव आप इंडिया सीमेंट के लिए भी मानकर चल सकते हैं, उनको भी फ़र्क पड़ेगा। सो ये लगातार पाँचवीं छठी बार प्राइस कट करना, वो भी कि सामने सामने उतनी कॉस्ट कम नहीं हो रही है और ऑफटेक कम है।
राइट, हम्म,
और दूसरा ये सागरमाला वाला प्रोजेक्ट में इनकी जो बड़ी उम्मीदें थी वो भी सब दूसरी अंबुजा और श्री सीमेंट जैसी कंपनियां लेकर जा रही है वहाँ के ऑर्डर्स भी।
राइट,
तो थोड़ा इनके लिए दक्षिण भारत की सीमेंट कंपनियों के लिए विशेष, विशेषकर रैमको, इंडिया सीमेंट वगैरह के लिए थोड़ा मामला मुश्किल है।
मुश्किल मामला।
हाँ, इनके लिए थोड़ा टिक पाना मुश्किल होगा। जरा एक।